Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे BYJU'S Assam T20 के फाइनल मैच की, जो कि मैच होगा यहाँ पर Brahmaputra boys versus Dihing Patkai riders के बीच में होने वाली मैच की। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, एक बार लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट तो कल खत्म हो जाएगा, ये फाइनल मैच है। लेकिन इसके बाद यहाँ से केसी यानी कि वुमेन्स टी ट्वेंटी शुरू हो रहा है केरला का, तो उसके मैचेस के सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। साथ में जिम्बाब्वे टी टेन चल रहा है, यहाँ से ई सी एस टी टेन चल रहा है, और सारे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिलने वाली है। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलने वाली है। बात करें इस मैच की, तो ये मैच सुबह में दस बजे अमीगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी असम में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट यहाँ से बैटिंग के लिए अच्छी पिच है और फाइनल मैच है तो एक अच्छा मुकाबला यहाँ से देखने को मिलेगा। इवन I think मुझे लगता है तब तक के लिए कि यहाँ से बीआरबी अगर पहले बैटिंग करवाती है तो एक बड़ा स्कोर देखने को मिल सकता है। इवन एवरेज यहाँ से एक सौ चालीस, एक सौ पचास के आसपास आराम से स्कोर बनेगा। चेजिंग रिकॉर्ड में इक्वली आंकड़े तो ये, ये कुछ ज़्यादा मायने रखेगा नहीं। बाकी बात करें ऐसे टीम बीआरबी तो ग्यारह मैच खेली, जहाँ से छः मैच जीती है, पाँच मैच हारी है और ओवरऑल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया उन्होंने पूरी टूर्नामेंट के अंदर। ओपनिंग की बात की जाए तो पल्लव कुमार दास और रोशन टोपनो ने लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग किया। भाई देखो रोशन टोपनो की बात करो तो एक पैंतीस रन की पारी खेली, इसके बाद लगातार फेल हो रहे हैं, तो इनको लेके जाना काफ़ी रिस्की रहेगा। पर I think मुझे नहीं लगता कि कल रोशन टोपनो ओपनिंग करवाएंगे। पल्लव कुमार दास के साथ यहाँ से ऋषभ दास ओपनिंग में आ सकते हैं एक बार फिर से, क्योंकि रेगुलर बेसिस पर इन दोनों ने ही पूरी टूर्नामेंट के अंदर ओपनिंग किया हुआ, तो एक बार फिर से कल ये दोनों ही ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। रोशन टोपनो वैसे प्लेयर अच्छे लेकिन आउट ऑफ फॉर्म है, तो इनको डिफरेंशियल में लेना हो तो आप आप लोग ट्राई कर सकते हैं। वैसे भी विकेट कीपिंग सेक्शन में आज के दिन के लिए बहुत सारी कंफ्यूजन होने वाली, क्योंकि तीन प्लेयर विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेंगे और तीनों ही पिछले कुछ मैचेस के अंदर बिल्कुल फॉर्म नहीं है। एक तो रोशन टोपनो है, इसके साथ यहाँ से अनुराग तालुकदार, वो भी यहाँ से एक बार पच्चीस रन किए और फिर दोनों मैच के अंदर लगातार फेल रहे, तो ये दोनों ही देखो आउट ऑफ फॉर्म है। और सामने वाली टीम से भी एक विकेट कीपर, वो हम आगे बात करते हैं। बात करें यहाँ से Rishabh Das very important pick रहेंगे, हालांकि पिछले दो मैच के अंदर इतना कुछ खास नहीं किया, लेकिन फिर भी एज अ प्लेयर इनको जरूर लेके जाएंगे। इवन ऐसे कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी एक अच्छी चॉइस बनेंगे ये, आ, क्योंकि लगातार पूरी टूर्नामेंट के अंदर जबरदस्त परफॉर्मेंस दिया है, तो एज अ प्लेयर यहाँ से हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। यहाँ से Shivshankar Roy very important pick रहेंगे, बैटिंग के साथ साथ यहाँ से अच्छी खासी ओवर्स वगैरह करवा लेते हैं, तो इनको छोड़ना बहुत ही रिस्की होगा। इवन यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर आप लोग ट्राई कर सकते हो।
ऋतुराज विश्वास को आप लोग ऐसे डिफरेंस में ट्राई कर सकते हो। देखो ज़्यादातर जनता की नज़र इनके ऊपर होने वाली नहीं है, लेकिन आपको बता दूं कि ओवरऑल इन्होंने पूरी टूर्नामेंट के अंदर काफ़ी अच्छा किया है। वैसा नहीं है कि खराब परफॉर्मेंस दिया है, हालांकि कुछ मैचेस के अंदर उन्होंने बिल्कुल भी परफॉर्मेंस नहीं है लेकिन नहीं दिया, लेकिन ज़्यादातर मैचेस के अंदर वो आपको पॉइंट्स देते हुए नजर आए। यहाँ से देखो एक विकेट निकाले, यहाँ से बाईस रन किए, फिर ऐसे सत्ताईस फोर्टी थ्री रन किए, लास्ट मैच के अंदर बाईस रन किए। तो ये लगातार ठीक ठाक परफॉर्मेंस करते हुए आ रहे हैं, तो इनके ऊपर आपको भरोसा करना है, डिफरेंस में ट्राई करना है। बाकी गुंजन डेका की बात करो तो इनको स्मॉल लीग में लेके जाने का कोई मतलब बनता नहीं है। ऐसे सुनील लचित पिछले कुछ मैचेस के अंदर जबरदस्त परफॉर्मेंस में और जबरदस्त फॉर्म में, तो इनको बिल्कुल भी मत मिस मत करेगा। देखो इनके ऊपर भी ज़्यादातर जनता की नज़र नहीं है, तो ये भी आपके लिए एक फंड प्लेयर के रूप में साबित बन सकते हैं। पिछले तीनों मैच के अंदर ऐसे दो दो विकेट निकालते हुए आ रहे हैं, चार चार ओवर्स पूरी करवाए, इवन यहाँ से डेथ ओवर्स वगैरह में आ रहा है, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। कृष्णा दास एक बार वापस फॉर्म में लौटे, सेमीफाइनल में क्वार्टर फाइनल में दोनों ही में यहाँ से तीन तीन विकेट निकाली है और फाइनल में भी इनसे एक बड़ी उम्मीद रहेगी। तो एज अ प्लेयर तो इनको लेके जाना ही है। इवन आप लोग चाहे तो इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। तीन प्लेयर है, तीनों में से किसी को भी ट्राई कर सकते हो। यहाँ से Rahul Singh as a player आपकी टीम के अंदर रहेंगे, इनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हो। या से दीपक गोयन को भी ट्राई कर सकते हो आप लोग ऐसे कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर। हालांकि एज अ प्लेयर ये तीनों ही प्लेयर आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए, ऐसे कृष्णा दास हो, राहुल सिंह हो या फिर ऐसे दीपक गोयन, ये तीनों ही आपकी टीम के अंदर डेफिनेटली रहने चाहिए। बात करें ऐसे स्टार्टिंग ओवर्स की तो के दास के साथ एस लचित और डेथ ओवर्स की बात की जाए तो ऐसे के तो के यहाँ से के दास के साथ ऐसे डी डी गोहिन है, यहाँ से कुमार कर दिया मैंने, तो डी गोहिन यहाँ से आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी बात करें ऐसे बेंच की, तो बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स आपको कहाँ पर मिलेंगे, तो ऐसे telegram channel पे मिलने वाले हैं। तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि भैया फाइनल मैच है और फाइनल मैच में आप कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहोगे ऐसा। तो यहाँ से आपको सही प्रेडिक्शन चाहिए और सही यहाँ से एनालिसिस है तो आपको यहाँ से telegram channel को ज्वाइन करना होगा। बात करें ऐसे टीम डी पी आर की, ओवरऑल ग्यारह मैच के अंदर सात मैच जीत के रही, चार ही मैच हारी। ओवरऑल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया इनका भी और फाइनल में अपनी जगह बनाई। बात करें ऐसे प्रद्युमन साइकिया को, तो इनको बैटिंग सेक्शन से जरूर लेके जाइएगा, जबरदस्त प्लेयर है यहाँ से। और अभी प्लस पॉइंट यही कि दोनों ही मैच के अंदर, पिछले दोनों मैच के अंदर कमबैक किया और दोनों ही मैच के अंदर इन्होंने ओपनिंग किया, जबरदस्त फॉर्म में। और एज ए प्लेयर इनको जरूर ट्राई करेंगे हम लोग, बैटिंग सेक्शन से दिखेंगे। अभी तक बंदे ने पाँच मैचेस के, क्या नाम है, यहाँ से पाँच मैचेस खेले, जहाँ पर तीन मैच के अंदर अट्ठाईस, उनतीस और पैंतीस जैसे स्कोर किए। एक मैच के अंदर उनकी बैटिंग नहीं आई और सेकंड लास्ट मैच के अंदर फेल रहे थे, लेकिन फिर भी इनके ऊपर भरोसा करेंगे। मिखाइल डोले ओके ओके रहेंगे, इनको आपको ग्रैंड लीग वगैरह में या फिर रिस्की टीम बनाते हो तभी ट्राई करना है। स्मॉल लीग के लिए शायद मैं इनको प्रीफर ना करूँ। संदीप पॉल मजुमदार, तो ये भी एक विकेट कीपर बल्लेबाज है, लेकिन आपको शायद ये बैटिंग सेक्शन से दिख सकते हैं, हालांकि इनको डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो अगर विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखे तो। बाकी बात करें ऐसे निबिर डेका, निबिर डेका एक अच्छे प्लेयर है, यहाँ से रिसेंटली काफ़ी अच्छे फॉर्म में दिख रहे थे, अच्छा परफॉर्मेंस दिया हुआ उन्होंने, चौबीस, बाईस और चौबीस जैसे स्कोर किए हुए, तो इनको आप लोग डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो, दिखेंगे आपको बैटिंग सेक्शन से, इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो। बाकी पुरका आस्था वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इवन यहाँ से सीधा कैप्टन और वाइस कैप्टन की चॉइस रहने वाले हैं।
पिछले कुछ भी देखो इनका शुरुआत की दो मैचेस इतने कुछ खास नहीं रहे, लेकिन इसके बाद लगातार आप देख सकते हैं लगातार उन्होंने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया। तो एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की एक अच्छी चॉइस है। अमन छेत्री को डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हो क्योंकि इस लेवल का परफॉर्मेंस वो फाइनल मैच में कर सकता है, यानी कि एक अनुभवी प्लेयर है और अनुभव ये अपने अनुभव यहाँ पर मीन्स के इनका अनुभव यहाँ पर काम आ सकता है। बात करें निपन डेका की, निपन डेका ने लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाली। देखो अभी तक उन्होंने कंटिन्यूसली देख सकते हो आप रेगुलर बेसिस पर ओवर्स नहीं करवा रहे, लेकिन आई थिंक मुझे लगता है कि अगली मैच के अंदर यानी कि ये जो फाइनल मैच है वहाँ पर उनको चार ओवर्स पूरी करवानी करवानी चाहिए। ज़बरदस्त प्लेयर यहाँ से ओवर्स चार ओवर्स पूरी करेंगे तो कभी भी ऐसे दो से तीन विकेट निकाल सकते हैं, तो इनको डिफरेंशियल में ट्राई करेगा। वैसे ज़्यादातर पब्लिक उनको लेके आएगी तो इनको ड्रॉप करना रिस्की रहेगा, तो हम लोग इनको स्मॉल लीग में लेके जाएंगे। अभी देखो मैंने आपको बताया कि तीन विकेट कीपर बल्लेबाज और तीनों ही आउट ऑफ फॉर्म, तो यहाँ से तीसरा प्लेयर यहाँ से नशीरुल्ला है और दो तो मैंने पहली सामने वाली टीम से बता दी यहाँ से बीआरबी से, लेकिन यहाँ पर नशीरुल्ला जो कि पिछली दोनों ही मैच के अंदर एक एक रन का स्कोर किया, लास्ट मैच के अंदर बैटिंग से कौन से नंबर पर है, आठवें नंबर पर। भाई ये पहला ना ऊपर कर खेलता ना, यहाँ से तीसरे या चौथे नंबर पर खेलता था और अभी ना वो पिछले पिछली मैच के अंदर यहाँ से आठवें नंबर पर बैटिंग के लिए आ गए, तो अभी इनको भी लेके जाना थोड़ा सा रिस्की है, लेकिन यहाँ से ये थोड़े से सेफ रहेंगे। विकास छेत्री को आप लोग जरूर ट्राई कर सकते हो, बैटिंग के साथ साथ ओवर्स वगैरह अच्छी खासी करवा लेता है, बैटिंग से भी एक बार यहाँ से ओपन करवा चुका है, ओपनिंग में आ चुका है, तो कभी भी ऐसे ऊपर से बैटिंग से उनको भेजा जा सकता है। I think मुझे लगता नहीं कि उनको ऊपर से भेजा जा सकता है, लेकिन यहाँ से ओवरऑल तीन मैच के अंदर एट्टी फोर रन है, तो इनको शायद यहाँ से चौथे पाँचवें नंबर पर तो भेजा जा सकता है। ऋषभ ऋषभ दीपक को जरूर ट्राई करिएगा, प्लेयर्स अच्छा है, ऐसे लगातार अच्छी विकेट्स वगैरह चटका रहा है तो इनको जरूर ट्राई करेगा। अबीर चक्रवर्ती वेरी इंपॉर्टेंट भाई, यहाँ से नॉकआउट मैचेस और फाइनल मैचेस जैसे मैचेस के अंदर मैं यहाँ से इतने अनुभवी प्लेयर्स को मैं छोड़ना नहीं चाहूँगा बिल्कुल। यहाँ से लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी ऐसे मिडल ओवर्स के अंदर दो से तीन विकेट निकाल सकता है, तो इनको तो मैं जरूर लेके जाऊँगा। स्टार्टिंग में आएंगे ऐसे अबीर चक्रवर्ती के साथ बी छेत्री और डेथ ओवर्स में ऐसे एन डेका स्वरूपन पुरका ऐसा ऐसे डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे। बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स आपको कहाँ पर मिलेंगे, तो मिलेंगे आपको telegram channel पर, तो जल्दी से जाके आपको telegram channel को ज्वाइन कर लेना क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहेगी, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो ऐसे नसीरुल्लाह को मैं लेके जा रहा हूँ। यहाँ से आप एक रिस्क ले सकते हो। देखो रिस्क लेना है आपको किन से प्लेयर पर, ऐसे रोशन टोपनो या फिर ऐसे संदीप पॉल मजुमदार। मजुमदार भी काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, तो इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो नसीरुल्लाह को ड्रॉप करके, आ, लेकिन रिस्की रहेंगे, लेकिन ये रिस्क आप ले सकते हो। बैटिंग सेक्शन में ऐसे आर आर दास रहेंगे, ऐसे पी दास रहेंगे और इनके साथ ऐसे पी शाइकिया को मैंने लिया है। आप लोग अगर सेफ जाना चाहो तो इन दोनों को ट्राई कर सकते हैं। ऐसे निबिल डेका, कौन सा डेका है, यहाँ से एन डेका है, नशीर डेका, निबिल डेका, निबिल डेका और यहाँ से अमन छेत्री, दोनों में से किसी एक को आप लोग ट्राई कर सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन में से एस रॉय और पुरकायस्था को मैंने लिया है। यहाँ पर भी आप लोग ऐसे आर विश्वास और बी छेत्री दोनों को ट्राई कर सकते हो। देखो ये मैच बहुत ही ज़्यादा रिस्की रहने वाला है क्योंकि बॉलिंग सेक्शन में भी बहुत सारे ऑप्शन है, यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन में भी बहुत सारे ऑप्शन है और कोई ना कोई यहाँ से कभी भी परफॉर्मेंस कर सकता है। बॉलिंग सेक्शन की बात करते हैं ऐसे निपन डेका रहेंगे, यहाँ से के दास यानी कि कृष्णा दास रहेंगे, ऐसे सुनील लचित रहेंगे, अभित चक्रवर्ती और ऐसे दीपक गोहन को मैंने लिया है। यहाँ पर आपको क्या करना है ना, आपको लेना है रिस्क रेशब दीपक और ऐसे आर सिंह के ऊपर, दोनों ही जबरदस्त प्लेयर है। हालांकि हो सकता है इन दोनों को मैं आखिरी वक्त पे मेरी स्मॉल लीग की टीम के अंदर भी मौका दे सकता हूँ। बाकी अभी के लिए टीम की बात करूँ तो टीम मेरी कुछ इस तरह से रह सकती है। कैप्टन हमारे रहेंगे ऐसे पुरकायस्था जो कि सेफ कैप्टन रहने वाले हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छा कर रहे हैं और वाइस कैप्टन मैंने ऐसे के दास को किया हुआ है। ऑप्शंस की बात करें, अब wicket keeping sorry bowling section से किसी को भी कर दो, यहाँ से डी गोइन को कर दो, यहाँ से लचित को कर दो, अभी चक्रवर्ती एन एन डे का थोड़े से रिस्क रहेंगे, लेकिन ये चारों में से किसी को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। या फिर यहाँ से सेफ जाना चाहो तो एस रॉय भी एक अच्छी ऑप्शन है। बाकी याद रही ये जो टीम है ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको कहाँ पर मिलेगी तो टेलीग्राम में मिलेगी। फाइनल लाइनअप के बाद तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया है, इनके अगर लिंक वर्क नहीं करता तो टेलीग्राम में जाके आपको सर्च करना है FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आपको सर्च करना है direct F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को आपको लाइक और शेयर कर देना है, साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले। मिलते हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ, तब तक आपको पूरा वीडियो देखना है, अच्छा एनालिसिस करना है, अच्छी टीम बनाना है, अच्छी विनिंग करना है। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।